अपनी नापाख हरकतों से कभी नहीं बाज आने वाले पाकिस्तान ने हिंदुस्तान को एक बार फिर गीदर भब की दे कर डरानी की कोशिश की है इस बार पाकिस्तान आर्मी चीफ राहिल शरीफ ने भारत को सर्जिकल स्ट्राइक का डर दिखाया है सीमा पार से फिर आई गीदर भब की रिटार्मेंट से पांच दिन पहले आर्मी चीफ की बॉखला हट हिंदुस्तान में सर्जिकल स्ट्राइक की कही बाट पाकिस्तान की आर्मी चीफ राहिल शरीफ ने कहा कि अगर पाक ने सर्जिकल स्ट्राइक की तो भारत की पुष्टे इसे भुला नहीं पाएंगे रिटार्मेंट से पांच दिन पहले राहिल ने कहा हमारी फौजे भारती सेना की किसी भी हरकत का जवाब देने की काबिलियत रखती है प्राहि शरीफ ने ये बयान पार्क क्रिकेटर शाहिद अफ्रीदी के नाम पर बने एक इस्टेडियम का उद्घाटन करने के बाद दिया बता दें कि भारत ने उरी हमले के बाद सितंबर की आखिर में एलोसी पार कर सर्जिकल स्ट्राइक की थी इसमें 38 हातं की मारे गए थे जिसके बाद सही पाकिस्तान बोखलाया हुआ है हालाकि इस बीच सीमा पार्ट से पाक सेनिको द्वारा सीस फायर का उलंगन कर कई बार फायरिंग की गई है जिसका जवाब भारती सेनिको ने पूरी मुस्तेधि से दिया बता दे की पास दिनों के बाद पाक की आर्मी चीफ राहिल शरेफ रिटायर्ट को रहे है ऐसे में भारत द्वारा की गई सर्जिकल इस्ट्राइक उनके लिए ताउम्र के लिए जख्म बन गया है यही कारण है किस जख्मों को भरने और अपने देश के सामने खुद की इस्दत बचाने के लिए राहिल मिया ख्याली पुलाव का मरहम अपने जख्मों पर लगा रही है